हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। तो कैसे हो दोस्तों? आप सभी आशा करता हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। प्रार्थना करूँगा ईश्वर से कि आपको हमेशा खुश रखें। देखिए, आज की वीडियो हमारी बहुत ही खास और बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में हम बताएँगे कि आपके मन में जो इच्छा है गणेश जी वो किस समय पूरी करने वाले हैं और आखिर कौन सी इच्छा आपके आने वाले समय में पूरी होने वाली है, क्या कह रहा है आने वाला समय और आखिर कहाँ लेकर के जाएगा, सारी बातें समझ लेते हैं। तो चलिए, वीडियो बहुत ही खास है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्लीज आप इस वीडियो को लाइक जरूर करेगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेगा और बेल आइकॉन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो वीडियो की शुरुआत करेंगे बिना किसी देरी के। हर हर महादेव का नाम लेकर के देखिए, स्क्रीन पर आपको सबसे पहले तो दो माउस दिखाई दे रहे होंगे, नंबर वन नंबर टू। इन दोनों माउस में से जो भी माउस आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट करें, जो आपको अच्छा लग रहा हो, जो आपको पसंद आ रहा हो, जो आपका लकी हो, जल्दी से उसे चूज कर लीजिए। उसके बाद हम देखेंगे क्या कह रहे हैं Tarot card, क्या कर रहे हैं यूनिवर्स आपसे और आखिर क्या लिखा है, आपकी किस्मत में कहाँ ले जाएगी आपकी किस्मत। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो की। सबसे पहले तो ये बता दें आपको कि दोस्तों ईश्वर की कृपा बनी हुई है आपके ऊपर, लेकिन फिलहाल रिलैक्स होकर के कोई एक माउस आप चूज कर लेने। फर्स्ट माउस जिन्होंने भी चूज कर है, ये सबसे पहले उनके लिए देख लेते हैं कि आपके मन में जो इच्छा है वो किस समय पूरी होने वाली है, क्या कह रहे हैं Tarot card यूनिवर्स की तरफ से क्या संकेत है। तो आखिर आपके मन में दो इच्छाएँ चल रही हैं, कोई दो ऐसी चीज चल रही है जिनके लिए आप काफी समय से आपके मन में दुविधा चल रही है। हमेशा आपके मन में कोई ना कोई ऐसी बात रहती है जिसका कंफ्यूजन बना रहता है। हमेशा दो बातों में आप उलझे रहते हैं। इस समय भी कोई आपकी ऐसी इच्छा है जो पूरी नहीं हो पा रही, लेकिन आप बहुत ज्यादा परेशान हैं, बहुत ज्यादा टेंशन में है, जिसका आपको ध्यान रखना चाहिए। तो बहुत ध्यान से सुनिएगा। तो काफी अच्छा जो लाइफ में जो समय अब शुरू होने वाला है तो वो हो चुका है। मन में जो इच्छा है वो पूरी होने वाली है। तो देखिए, जो अगर समय की हम बात करें तो सितंबर एंडिंग में हो सकता है आपके जीवन में बहुत बड़ा चेंज आए, बहुत ज्यादा पॉजिटिव बदलाव आए, तो बिल्कुल लोड ना ले। और हमेशा जीवन में आपको जो बदलाव महसूस हो रहे हैं, जो चेंज की महसूस हो रही है, वह अब आपको मिलने वाली है। तो बिल्कुल लोड ना ले, रिलैक्स रहे, हमेशा आगे बढ़ने की कोशिश करो और इतना ध्यान रखें कि जो होता है ईश्वर की कृपा से ही होता है और जो हो रहा है वह भी ईश्वर की कृपा से। और आप बहुत जल्दी आपकी इच्छा पूरी होने वाली और बहुत जल्दी आपकी जीवन में आप आगे बढ़ाने वाले, तो बिल्कुल लोड ना ले, बिल्कुल टेंशन ना ले, रिलैक्स रहे और देखिए जो भी इच्छा आपके मन में है वह जरूर पूरी होगी। बस कुछ बातों का आपको ध्यान रखना होगा।
कुछ चीजों का आपको ध्यान रखना होगा। आलोचनाओं की वजह से खुद देखने का नजरिया नकारात्मक न बनाएं। अब यह ना सोच कि आप नेगेटिव हैं। जिन गलत बातों पर विश्वास रखकर आप खुद के लिए रुकावट बन रहे हैं, उनमें आप बदलाव करें। भविष्य की चिंता छोड़ें, केवल आप वर्तमान पर ध्यान दें। अगर आपने अपना वर्तमान को अच्छा कर लिया तो आपको भविष्य का कोई टेंशन लेने की जरूर करियर मैंने शुरुआत होगी। परिवार के लोगों का ध्यान रखना आपके लिए जरूरी होगा। अधिकतर बटन में संतुलन बनाना आपके लिए आसान होगा। पुराने विचारों, नकारात्मक बटन के कारण निर्णय बदलने की गलती आप ना करें। नए अवसरों पर ध्यान देकर सही बटन का चुनाव करना आपके लिए फिलहाल संभव होगा। जिन बटन में आप भावनात्मक रूप से कमजोर हैं, उन पर ध्यान देकर सुधार करना जरूरी है। आपके स्वभाव का कोई गलत फायदा उठा सकता है, इसीलिए आप सटक रहे हैं। स्पष्ट बातचीत करने से कुछ लोगों को बड़ा धक्का सकता है, लेकिन यह बात करना आपके लिए जरूरी है। लेकिन फिलहाल आपको पॉजिटिव रहने की कोशिश करनी होगी, ठीक है। बाकी जो होता है अच्छे के लिए होता है, बस इस बात पर आप हमेशा ध्यान देते हैं। इस समय है निकाल जाएगा, चाहे बड़ा हो या अच्छा। हमें बिल्कुल लोड नहीं लेना, हमेशा खुश रहना और खुश रहने के साथ ही जीवन में हमेशा आगे बढ़ाने पर कंसंट्रेशन करना। जितना ज्यादा हम जीवन में आगे बढ़ते जाएंगे, उतना ज्यादा हमें जीवन में सफलता हासिल होते जाएगी, ठीक है। तो कंसंट्रेशन बनाए रखें। बाकी ईश्वर की पूरी पूरी कृपा है आपके को प्राप्त करने के लिए कोशिश करेंगे। अभी कुछ समय आप एकांत में भी था, इसे नेगेटिव दूर होंगी। मित्रों के साथ जो भी वक्त आप बिताओगे उसे उदासीनता भी दूर होगी। अब इस संकल्प शक्ति बरकरार रखते हुए कठिन निर्णय भी आपको लेना होगा। अन्य लोगों के अहंकार और गुस्से का आपको सामना करना पड़ सकता है, लेकिन अपना पक्ष शांति से समझने की कोशिश करें। सोने की जरूरत है। व्यर्थ बातों की वजह से अपने रूप से आप स्थिर हैं, तभी अन्य लोगों से मदद करने की कोशिश करें। कितना बदलाव करना, कितनी ज्यादा नेगेटिव है जिससे आप परेशान हो रहे हैं, तो थोड़ा सा इन चीजों को आपको समझना होगा जो नेगेटिव से दूर करना होगा। लाइफ में किस चीज की वजह से आपको प्रॉब्लम हो रही है, कौन सा व्यवहार है, तो ये चीज थोड़ा सा आप अपने अंदर बदलाव करेंगे तो जरूर आपके सपने पूरे होंगे। और अगले कुछ घंटे में बहुत बड़ी गुड न्यूज आपको मिलने वाली है, बहुत बड़ा सरप्राइज आपको मिलने वाला है, तो बिल्कुल टेंशन ना ले। अगले कुछ घंटे में काफी कुछ एडजस्टेबल आप करने वाले हैं, काफी कुछ अच्छा रहने वाला आपके लाइफ में जो होगा अच्छा होगा। तो लाइफ में हमेशा आगे बढ़े बिना टेंशन लिए, जीवन में हर चीज को बिल्कुल एंजॉय करके रहे, ठीक है। सेकंड नंबर की बात कर लेते हैं, आपके लिए क्या लिखा है ईश्वर ने।
अगले कुछ घंटे में आपके साथ क्या होने वाला है, देखिए लोगों के साथ ठीक से बात नहीं हो का रही है, ठीक से संपर्क नहीं हो का रहा है। रिलेशनशिप में भी यही चीज हो रही है, जिस वजह से काफी मिसअंडरस्टैंडिंग हो रही है। इस वजह से थोड़ा सा मेंटली डिस्टर्ब हो रहे हैं, तनाव हो रहा है, कम से संबंधित बातों पर भी ध्यान नहीं दे का रहे हैं, जो बहुत जरूरी है। अगर आप अपने वर्क पर कंसंट्रेशन नहीं करेंगे, कम पर ध्यान नहीं देंगे दोस्तों, तो आपको थोड़ा सा फ्यूचर में प्रॉब्लम आ सकती हैं। पुरानी बुरी बातों के बारे में बहुत ज्यादा सोच रहे हैं। कुछ पस्त में आपके साथ भुना हुआ है, जिसके बारे में आप बार बार विचार आपके दिमाग में आता रहता है, आप उसे पर काबू नहीं कर पा रहे हैं, जो कहीं ना कहीं आपके प्रॉब्लम का कारण बन सकता है। तो वर्तमान के बारे में ज्यादा आपको सोचना होगा। वर्तमान के लिए सोचेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। पुरानी बातों को ना ही सोचे तो आपके लिए बेस्ट रहेगा। आपके किसी निर्णय को अन्य लोगों के दबाव के कारण आपको बदलना भी पड़ सकता है। परिवार के लोग हैं, चाहते नहीं कि आपके लव मैरिज हो या कोई ऐसा व्यक्ति जिसे आप रिलेशनशिप में या किसी के साथ फ्रेंडशिप में या कोई और आपका निर्णय कैरियर से रिलेटेड, तो उससे निर्णय को बदलना होगा। अपने परिवार की वजह से हो सकता है। परिवार के बारे में सोचने से आपको कुछ कंफ्यूशंस, आपके डाउट्स क्लियर हो जाए। मानसिक रूप से आपको कठिन लगे। व्यक्तिगत जीवन में अन्य लोगों की दखल अंदाजी को किस हद तक बर्दाश्त करना है, इस बारे में भी आप विचार जरूर करें। करिए। संबंधी नाराजगी दूर करने के लिए जो बदलाव आपको करने हैं उन पर आप ध्यान दें। अधिकतर बातें आपके मर्जी के अनुसार होगी, जिससे आपको प्रसन्नता मिलेगी। आर्थिक चिंता भी दूर होगी। इस कारण निवेश पर भी ध्यान दें। पुराना कर्ज खत्म करने के लिए किए गए प्रयत्न की वजह से आर्थिक पक्ष आपका मजबूत होगा। कॉन्ट्रैक्ट पर कम करने वालों को बेहतर अवसर मिलता हुआ नजर आ रहा है। जीवन शैली में बदलाव करने के लिए दो प्रयत्न किए जा रहे हैं, उसमें भी कहीं बहुत अच्छा बेनिफिट आपको मिल रहा है। आर्थिक पक्ष अपेक्षा के अनुसार मजबूत दिख रहा है। बेकार की जिंदा है, दूर हो रही है। कुछ दिनों में बहुत बड़ी खरीदारी आप करने वाले हैं। देखिए, चिताओं को दूर करने व्यक्ति भी आपका साथ देंगे। भावनात्मक रूप से जो अकेलापन आपको फुल हो रहा था वह नहीं होगा। परिवार के लोग आपका पूरा साथ देंगे। नौकरी में बदलाव करना चाह रहे हैं या कम की जगह बदलाव करना चाह रहे हैं तो वहां पर भी तरक्की के योग आपके पूरी तरह से दिखाई दे रहे। जिस कम में आपको इंटरेस्ट आ रहा है, जो कार्य आपको अच्छा लग रहा है, जिस कार्य को ही आपको करना चाहिए, उससे संबंधित व्यवसाय को ही आप अपने की कोशिश करें। आप बिजनेस करेंगे, लोगों की सुनकर आप बिजनेस करेंगे तो आप हमेशा फैन होंगे। अगर आपको आगे बढ़ाना है, जीवन में कुछ करना है, पहले आपको यह देखना होगा कि आपको सफलता पाने के लिए खुद में, आप में क्या क्वालिटी, खुद में क्या स्किल से आपके अंदर क्या अच्छा है, जो लोगों से बटोर है उसके बाद आगे बढ़े, फिर उससे रिलेटेड नई बातें सीखने की कोशिश करें। योग्य लोगों के साथ है, उससे रिलेटेड लोगों के साथ रहे। अपने स्वभाव के कारण किसी भी व्यक्ति को दुख न पूछे, इस बात का भी ध्यान रखें। तो ये कुछ चीज हैं जो आपको समझनी होगी। एरियल स्टड्स से जुड़े लोगों को भी बहुत बड़ा कम मिलने वाला है, बहुत जल्दी आप भी सक्सेस होने वाले हैं, तो बिल्कुल बेफिक्रे कर रहे हैं, टेंशन फ्री होकर के एंजॉय करें। कभी-कभी आपका गुस्सा और दूसरों के लिए परेशानी का कारण बन सकता है, तो इस बात का ध्यान रखें तो बहुत अच्छा है। अगले कुछ घंटे का सफर काफी कुछ अपने आप के पूरे होने वाले बिजनेस में अच्छी तरह के मिलने वाली है। योगी व्यक्तियों का संपर्क आपका रहेगा, परिवार का साथ मिलेगा, काफी अच्छा समय है, तो बहुत अच्छे से एंजॉय करें लाइफ को, बिल्कुल टेंशन फ्री होकर। ठीक है, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, पस्त के बारे में ज्यादा सोचना नहीं है, फ्यूचर की चिंता नहीं करनी, प्रेजेंट को एंजॉय कर रहे हो। दोस्तों कैसी लगी, पसंद आई हूं प्लीज लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बलगन को प्रेस करें, साथ ही वीडियो को शेयर करना ना भूल। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर।